नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गोविंद शर्मा, A.S study में आपका स्वागत है। जैसे कि अपने जेई की क्लासेस चल रही हैं, उसमें सोइल के मैंने seepage and analyse the effective stress chapter को कंप्लीट करा दिया है। अब मैंने कहा था कुछ क्वेश्चन थे जो परमिटिविटी के भी कुछ क्वेश्चन थे, वैसे तो मैंने लगभग साथ साथ में एग्जाम में क्वेश्चन कराए हैं, कुछ ना कुछ आपको जैसे चैप्टर कराते गए हूँ वैसे वैसे आपको क्वेश्चन कराता गया हूँ, लेकिन कुछ जो टफेस्ट न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन थे वो मैंने नहीं करा पाया था उस समय क्लास लेक्चर के बीच में। तो अब लास्ट में मैंने कहा था कि तीनों चैप्टर के परमिटिविटी के चैप्टर है, जो सीपीएच के कुछ संबंधित चैप्टर है, आपस में जो मिक्स क्वेश्चन आते हैं वो आज अपन थोड़े से क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर उसके बाद अपन नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे कंसोलिडेशन। ठीक है, तो आज अपन कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं। और हाँ, प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, जितना हो सके शेयर करोगे जब भी बैच चलाने में थोड़ा आनंद आता है, क्योंकि जब हमारे पास जब विजिबिलिटी आती है, जब व्यूज आते हैं, मैक्सिमम व्यूज आते हैं, तो उससे क्या होता है कि थोड़ा सा और जल्दी काम करने की इच्छा करती है, भाई इतने व्यूज आ रहे हैं, इतने बच्चे वेट कर रहे हैं, तो जितने ज़्यादा व्यूज होते हैं उतने ज़्यादा काम करने का उतना ज़्यादा मन करता है। मतलब एक प्रकार से फीस के रूप में होता है, एनर्जी रूप में। कहते हैं ना, एक क्लास में जितने ज़्यादा बच्चे बैठे होते हैं तो टीचर लालच आ जाता है कि यार ज़्यादा बच्चा ज़्यादा फीस आ रही है तो और मेहनत करूँ मैं और बच्चों को खींचूँ। तो इसी प्रकार जितने व्यूज आपके सहयोग से आते हैं, आप जितना शेयर करते हो उससे क्या हमें एक वो मिलता है, प्लस पॉइंट मिलता है, जिससे हमें काम करने में और अच्छा लगता है और सोचते हैं कि और हटके हम क्या करें, बस ये चीज़ है। चलिए अब आपके लिए पहला क्वेश्चन आ रहा है, उसको देखिए। आज देखिए पहला क्वेश्चन क्या कहता है आपका, देखिए बोर्ड पे आ गया है। देखो, a homogeneous earthen dam is चौबीस twenty four in high and has a free board of four metre. The flow net draw for the dam in indicated the number of potential drop is बारह twelve and the number of flow a channel is three. The coefficient of permeability of the dam is three into दस की power ten minus six metre per second. The discharge per in length of the dam will be. आपसे डिस्चार्ज पूछा हुआ है, आपसे क्या पूछा गया भाई क्वेश्चन में, आपसे क्या पूछा गया, डिस्चार्ज पूछा गया। आप डिस्चार्ज कैसे निकालोगे? आप देखो ये कहाँ से पूछा गया है, ये आपके सीपेज वाले चैप्टर से पूछा गया। डिस्चार्ज के लिए एक फॉर्मूला आपने पढ़ा था, कौन सा पढ़ा था, के एच बराबर के एच क्यू बराबर के H N F upon N D, पढ़ा था आपने, पढ़ा था आपने। तो यहाँ से डिस्चार्ज आपको के भी दे रखा है, एच भी दे रखा है, एन एफ भी दे रखा है और एन डी भी दे रखा है, सबके मान दे रखे हैं और डिस्चार्ज पूछा है सीधा सीधा। मैंने कहा था वो फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, जब मैंने चैप्टर पढ़ाया था मैंने वहां से सीधा न्यूमेरिकल आया। देखो परमिटिविटी वाला चैप्टर भी इसमें कंबाइंड हो गया, क्योंकि परमिटिविटी आ गई इसमें। अब इसमें परमिटिविटी नहीं दे रखी होती तो परमिटिविटी आप निकाल लेते, तो किसी ना किसी क्वेश्चन, तो मतलब वेलोसिटी देखिए सीधा, कई बार ये ऑब्जेक्टिव को फॉर्मूला ही पूछ लेता है। तो इसमें आप देखते हैं अपने पास डाटा क्या क्या दे रखे हैं। तो आपके पास हेड जो दे रखा है, हेड दे रखा है, कितना दे रखा है कि भाई पूरा डैम है, जो पूरा डैम है वो उसकी 24 मीटर तो हाइट है, 24 मीटर उसकी हाइट है, लेकिन जो पानी है 4 मीटर फ्री, फ्री बोर्ड है, 4 मीटर फ्री बोर्ड है। तो एच का मान आपके पास कितना हो जाएगा भैया, एच का मान कितना हो जाएगा आपके पास सर, 24 में से 4 घटा दो, एच का मान कितना हो जाएगा आपके पास, 24 में से 4 घटा दिए तो माइनस तो 20 हो जाएगा। फिर आपके पास के कितना दे रखा है, परमिटिविटी कितनी दे रखी है, के आपको क्वेश्चन में दे रखा है तीन इंटू दस की पावर और माइनस सिक्स मीटर पर सेकेंड, ये दे रखी है के। और आपको नंबर ऑफ फ्लो कितने दे रखे हैं, एन एफ कितना दे रखा है, एन एफ आपको दे रखा है तीन, एन एफ की वैल्यू कितनी दे रखी है क्वेश्चन में देखो, एन एफ तीन दे रखा है और एन डी कितना दे रखा है बारह, नंबर ऑफ ड्रॉप। अब बताइए इस क्वेश्चन में कुछ बचा आपके लिए, कुछ भी नहीं सर, वैल्यू पुट कर दो। तो Q बराबर K की वैल्यू कितनी है तीन इंटू दस की माइनस सिक्स इंटू एच कितना है मेरे पास, एच है ट्वेंटी, एच कितना है मेरे पास ट्वेंटी, एच ट्वेंटी हो गया मेरे पास इंटू तीन, एन एफ की वैल्यू कितनी है थ्री, बारह, बारह वैल्यू पुट कर दी एन एफ, ये क्वेश्चन को और एन डी ये ऑब्जेक्टिव में आते हैं। तो तीन चौक बारह, चार पाँच बीस, सीधा गया पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह इंटू दस की पावर माइनस सिक्स। तो ऐसा ऑप्शन में कहीं है क्या? तो आपने कहा सर पंद्रह इंटू तो ऑप्शन में नहीं है, लेकिन एक पॉइंट पाँच, एक पॉइंट पाँच इंटू दस की पावर माइनस फाइव है, तो कोई बात नहीं, यहाँ से एक पॉइंट इसको इधर ड्रॉ कर दो, एक पॉइंट पाँच इंटू, तो आपका ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका आंसर हो जाएगा डी, ऑप्शन हो जाएगा आपका डी। कोई दिक्कत इस क्वेश्चन में? कोई भी दिक्कत? इसी तरीके और हो सकता है कई बार ये फॉर्मूला पूछ ले, कई बार आपको डिस्चार्ज दे के, अब यहाँ पे जो अपने डिस्चार्ज निकाला वन पॉइंट, अब ये दे के हो सकता है पेनल्टी पूछ ले एग्जाम में, ये सारी वैल्यू दे दे कि डिस्चार्ज इतना है तो परमेबिलिटी निकालिए। अब परमेबिलिटी के लिए फॉर्मूला कोई जरूरत थोड़ी है, आपने जो चैप्टर में पढ़ा वही हो, यहाँ से भी परमेबिलिटी निकल सकती है। तो वो पूछने के ऊपर एग्जाम में क्या पूछ सकता है कि सर नंबर ऑफ फ्लो कुछ भी, यानी कोई भी चार पांच वैल्यू देके एक वैल्यू को गायब करके पूछ सकता है एग्जामिनर, कोई जरूरी नहीं है। मैं आपसे यहाँ पे डिस्चार्ज का क्वेश्चन करा रहा हूँ, एग्जाम में डिस्चार्ज आ रखा है, तो ये क्वेश्चन प्रैक्टिस का मतलब क्या होता है कि हमें मालूम चल गया है कि इस फॉर्मूले का यूज कैसे हो रहा है, हमें जो डाटा दे रखा है उससे फॉर्मूले का यूज कैसे हो रहा था। अब कोई जरूरी नहीं है कि मैंने आपको डिस्चार्ज कराया या प्रीवियस ईयर्स में डिस्चार्ज ही पूछा गया तो हमेशा वो डिस्चार्ज ही पूछेगा। अस्सी परसेंट केस में तो वो डिटो क्वेश्चन पूछते हैं, अस्सी परसेंट केस में तो वो क्या करते हैं प्रीवियस ईयर्स के एग्जाम के क्वेश्चन जो न्यूमेरिकल पोर्शन होता है वो लगभग सेम एट पूछा जाता है। कोई दस बीस परसेंट केस में क्या होता है कि डिस्चार्ज ही पूछ के वो क्या करते हैं सिर्फ वैल्यू चेंज कर देते हैं, और नहीं तो कई बार क्या थोड़ा सा टफ करना होता है एग्जाम ए या गेट लेवल तक ले जाना होता है, तो कई बार परमेबिलिटी पूछ लेते हैं, कभी हेड पूछ लेते हैं, ये सारी चीज़ देके मतलब क्वेश्चन को घुमा फिरा के पूछते यही है। आप इसी फॉर्मूले घुमा लोगे, आपसे एच पूछ लेगा एन एफ पूछ लेगा तो क्या हो जाएगा, पक्षांतरण करते रहिए एक दूसरे का। तो इसी तरह से क्वेश्चनों को क्या होता है घुमाया फिरा के बस ये चीज़ पूछ जाती है। बस मैं ये क्वेश्चनों को क्यों करा रहा हूँ ताकि आपको इन फॉर्मूलों का मालूम पड़ जाए कि कैसे कैसे इन फॉर्मूलों का यूज हो रहा है। ठीक है, समझ गए बात को। चलिए अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके पास क्या आ रहा है, देखिए a soil has a discharge, a soil has a discharge velocity of six ten minus seven metre per second and void ratio of zero point five, what is the seepage velocity. आपसे सीपेज वेलोसिटी पूछी है। सीपेज वेलोसिटी ये क्वेश्चन था जब मैंने आपको सीपेज वेलोसिटी पढ़ाया था तो मैंने बता दिया था सीपेज वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, वी एस बराबर we upon में एन होता है सर।
होता है यही। तो इसमें आपको एवरेज वेलोसिटी दे रखी है और क्या दे रखा है, वॉइड रेशियो दे रखा है। क्या दे रखा है, ई दे रखा है आपको 0.5 और आपको क्या दे रखा है, वेलोसिटी कितनी दे रखी है आपको, डिस्चार्ज वेलोसिटी कितनी दे रखी है, डिस्चार्ज वेलोसिटी दे रखी है छह इंटू दस की power minus ten seven metre per second, ठीक है। तो ये आपको दे रखी है। अब हमारे पास वी है लेकिन एन है क्या, एन नहीं है सर, तो एन नहीं है तो एन आपको निकालना पड़ेगा। तो एन बराबर क्या होता है sir, E upon one plus E होता है। एन बराबर क्या होता है मेरे पास, E upon one plus E. तो ई की वैल्यू कितनी दे रखी है, जीरो पॉइंट फाइव दे रखी है सर, तो रख दो वन प्लस ई, तो ये कितना हो गया जीरो पॉइंट फाइव, एक पॉइंट फाइव, पॉइंट से पॉइंट गया, पाँच एकम पाँच, पाँच एक पंद्रह, एक बटा तीन, तो ये कितना हो गया मेरे पास zero point three three, zero point three three हो जाएगा। क्या आ जाएगा ये मेरे पास जीरो पॉइंट थ्री थ्री की वैल्यू किसकी आ गई, एन की आ गई। किसकी आ गई, एन की वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई, जीरो पॉइंट थ्री थ्री होगी। अब मेरे को वैल्यू पुट कर दो यहाँ पर, वी एस बराबर वी की वैल्यू कितनी है, सिक्स इंटू दस की पावर माइनस सात, जीरो पॉइंट थ्री थ्री। बस इसको सॉल्व कर दो, इसको जैसे ही सॉल्व कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। कितना आंसर आ रहा है, तो आपका आंसर आ जाएगा अठारह इंटू दस की पावर माइनस सात मीटर पर सेकंड। तो ये आपका ऑप्शन नंबर आ गया डी, ठीक है। इसको सॉल्व कर, यहाँ से इसको सॉल्व करना चाहो तो यहाँ से जीरो हटा देना, मल्टीप्लाई सौ कर दो, सीधा भाग लगा दो और सॉल्व कर लो। सॉल्यूशन करना आपको आना चाहिए, इसलिए आपको कम से कम कहते हैं पहाड़े याद नहीं होने चाहिए, लेकिन कम से कम बीस तक आपको पहाड़े तो आने ही चाहिए न्यूमेरिकल पोर्शन के लिए। इससे क्या होता है कि वहाँ पे एग्जाम में जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होता है तो वहाँ आपको बहुत जल्दी से मतलब रिएक्शन करना होता है, क्योंकि न्यूमेरिकल तो ऑब्वियसली वहाँ गलत हो जाते हैं। अपन क्या करते हैं, अपना एक आईक्यू चलता है दिमाग में कि अपन ने थोड़ा सा चार पांच लाइन का न्यूमेरिकल देख लिया, भले वो ईजी था, अभी इससे पहले कराया था, अब उसमें आपने देखा था कुछ भी नहीं था, वो फॉर्मूला लगभग आपको सबको याद था अगर आपने पढ़े हो तो। लेकिन उस बड़े से क्वेश्चन को देख के जब एग्जामिनर में देख ले, एग्जाम हॉल में देख लेते हैं ना अपन, तो सीधे ही करता है इसको ड्रॉप आउट करने में ही फायदा है। लेकिन जबकि उस क्वेश्चन को अगर ध्यान से पढ़ के हमने किया होता तो वो नहीं था। न्यूमेरिकल बस काटा पीटी वाला डर रहता है, तो वो हमें जब बीस के तक पहाड़े याद रहेंगे तो हमें वो पॉजिटिव लगेगा कि हाँ मुझे ये सब कैलकुलेशन काटने में कहीं दिक्कत नहीं है। जैसे कई स्टूडेंट आपने जैसे टॉपर स्टूडेंट देखे, उनको देखे होंगे आपने खट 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 वो काटा पीटी करते हैं फटाफट से, तो आप कई बार कन्फ्यूज, तो वो उसका तरीका क्या है, बस उनको पहाड़े वगैरह सब चीज़ याद रहती हैं तो वही जल्दी काम है, ठीक है। तो उस चीज़ को आपको ध्यान रखना पड़ेगा। चलिए अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है अपना, देखो ये थोड़ा समझने वाला क्वेश्चन है, ठीक है, समझना। देखो a fine grain soil has, fine grain soil है, सॉइल है, एक सैंड है, मान लीजिए फाइन ग्रेन सॉइल है और एक कोर्स ग्रेन सॉइल है। फाइन ग्रेन सॉइल की बात करता हूँ मैं, फाइन ग्रेन सॉइल है ये पूछिए, और एक इधर कोर्स ग्रेन सॉइल की बात करता हूँ मैं।
अब आपसे पूछता हूं मैं, ऑप्शन से देखो आंसर देखेंगे अपन। तो इसने क्या पूछा है, लो परमेबिलिटी हाई परमेबिलिटी। तो इसमें पहला ऑप्शन है हमारे पास है लो परमेबिलिटी और हाई परमेबिलिटी, बस इसी की कहानी है और कुछ भी नहीं है। चारों ऑप्शन में देख लो, लो परमेबिलिटी और हाई परमेबिलिटी। तो यहाँ से अपन दो ऑप्शन को काटेंगे, देखो कैसे आता है या नहीं आता वो बाद में देखेंगे। अब आपने देखा जब जितने सोइल के पार्टिकल हार्ड थे, ग्रेवल था, उसकी आपने देखी थी परमेबिलिटी एक से ज़्यादा थी, और सबसे कम किसकी थी, दस की माइनस छः से, से भी कम किसकी थी, क्ले की। मतलब आपने कहा जैसे जैसे सोइल का पार्टिकल कम होता गया परमेबिलिटी भी कम होती गई। तो मतलब फाइन ग्रेन सोइल की परमेबिलिटी क्या होगी, ज़्यादा होगी कोर्स ग्रेन सोइल की तुलना में। तो, तो परमेबिलिटी कैसी होगी भैया, परमेबिलिटी कैसी होगी, लो होगी भाई, परमेबिलिटी तो बिल्कुल लो हो जाएगी। मतलब परमेबिलिटी तो क्या होगी, जैसे अपन जा रहे थे डिक्रीमेंट कर रहे थे, जितना बड़ा पार्टिकल है उसकी परमेबिलिटी उतनी ज़्यादा है, क्योंकि पर, अक्सर परमेबिलिटी होती क्या भूल गए, अरे परमेबिलिटी वो होती है भैया सोइल पार्टिकल में से पानी का प्रवाहित होना, निकलना, बहना, परमिशन देना, वही आपकी परमेबिलिटी थी। तो फाइन ग्रेन सोइल की परमेबिलिटी क्या होगी, लो परमेबिलिटी होगी। तो लो परमेबिलिटी, अब देखो लो परमेबिलिटी कहाँ कहाँ लिखा हुआ है, जहाँ जहाँ लो, लो परमेबिलिटी लिखा हुआ है वहाँ अपना आंसर देगा। तो सर हमारे पास लो परमेबिलिटी ए और सी ऑप्शन में, ए और सी ऑप्शन जो हमारा है लो, मतलब बी और डी तो होगा नहीं किसी भी हालत में, बी और डी ऑप्शन तो किसी भी हालत में नहीं होगा। अब इसने क्या बात की है, कंप्रेसिबिलिटी। तो भाई देखो जब आपकी परमेबिलिटी लो होगी तो क्या होगा उसमें आपके, तो हाई आपकी क्या होगी, कंप्रेसिबिलिटी होगी। तो कंप्रेसिबिलिटी क्या हो जाएगी आपकी, हाई कंप्रेसिबिलिटी। मतलब आप जैसे फाइन ग्रेन सोइल को भाई coarse grain, coarse grain soil की तुलना में किसको ज़्यादा कंप्रेस, कंप्रेसिबल है, क्यों, कौन सी है, तो हाई आपकी कौन सी होगी, कंप्रेसिबिलिटी किसकी होगी, फाइन ग्रेन सोइल की। तो क्या हो जाएगा ऑप्शन क्या हो जाएगा, लो कंप्रेस, लो परमेबिलिटी और हाई कंप्रेसिबिलिटी, उसको आराम से आप कंप्रेसिबल कर सकते हो, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ये थोड़ा सा क्या दिमाग वाला क्वेश्चन था, समझने वाला क्वेश्चन था, इसलिए ये आपको कराया गया क्योंकि एयरबर्ड ज़्यादा आएंगे, ज़्यादा आएंगे छोटे पार्टिकल में। चलिए तो एयरबर्ड ज़्यादा होंगे तो उसको कंप्रेस भी अपन आराम से कर सकेंगे, उनका सरफेस एरिया भी मैक्सिमम होगा। तो ये चीज़ आपको ठीक है, तो ये आप समझ गए इस चीज़ को। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चार सौ, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ गया। Hydraulic head that would produce a quicksand condition is a sand stratum of thickness 1.8 meter, specific gravity 2.65 and void ratio 0.65 is equal to। आपसे पूछा है हाइड्रोलिक हेड, क्या पूछा है भाई, हाइड्रोलिक हेड पूछा है, हाइड्रोलिक हेड पूछा है आपसे, हाइड्रोलिक हेड पूछा है।
अब हाइड्रोलिक हेड पूछा है तो आप कैसे निकालोगे? उस चैप्टर में तो H upon L I C बराबर क्या होता है आपका? आई सी बराबर एच अपॉन एल पूछा है तो एच पूछा है या हाइड्रोलिक हेड पूछा है, लेंथ दे रखी है लेकिन आपको साथ में उसमें स्पेसिफिक ग्रेविटी भी दे रखी है और वॉइड रेशियो भी दे रखा है। तो आपने फॉर्मूला पढ़ा था आई सी बराबर एच अपॉन एन बराबर G minus one upon one plus E भी होता है। ये आपने पढ़ा, तीनों इक्वल होते हैं एक दूसरे के, होते हैं। तो क्योंकि आपने ये पढ़ा था आई सी बराबर होता है G minus one upon one plus E, ये मैंने पढ़ा था। तो आई सी बराबर क्या होता है, एच अपॉन एल भी कर देते हो आप, इसको लिख देते हो, तो इसके इक्वल ही हो गया। तो अब हमसे यहाँ से क्या पूछा हुआ है, ये 2016 में आया हुआ है RAJSTHAN JE के, तो एच अपॉन एल, तो मुझे एल दिया हुआ है, जी दिया हुआ है, ई दिया हुआ है, एच पूछा है। तो एच बराबर एल की वैल्यू कितनी दी हुई है भाई, थिकनेस सोइल की जो सैंपल दे रखा है थिकनेस कितना दे रखा है, 1.8 मीटर दे रखा है क्या, 1.8 मीटर दे रखा है आपको सोइल के सैंपल 1.8 मीटर, ठीक है। बराबर जी कितना दे रखा है आपको, स्पेसिफिक ग्रेविटी दे रखी है 2.65, 2.65 माइनस वन, वन प्लस ई कितना दे रखा है, ई दे रखा है 0.65, ये तो बहुत ईजी रह गया आपके लिए। तो एच, एच अपॉन एक पॉइंट एट बराबर क्या है, 2.65 में से 1.65 बच गया, इसमें आएगा तो 1.65, तो एच बराबर कितना आ गया, एक पॉइंट आठ इंटू वन, एच बराबर एक पॉइंट आठ। ऑप्शन नंबर कितना हो रहा है आपका सही इसमें, डी ऑप्शन नंबर आपका एकदम करेक्ट सही हो जाएगा, डी ऑप्शन। डी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका एकदम सही, कोई दिक्कत यहाँ तक, बस ये क्वेश्चन को इसी तरह घुमाया है इसने बस, और कुछ नहीं है, न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन है बस। बाकी बेसिक के क्वेश्चन थे जो मैं आपको साथ साथ में जब चैप्टर कराए मैंने वो बता दिया, साथ में फॉर्मूले के में बता दिया। अब हो सकता है एग्जाम में सीधे आपसे आई सी पूछ ले, एच अपॉन एल दे के पूछ सकता है, या आपसे लेंथ थिकनेस ऑफ सैंपल पूछ ले, तो ये सब कुछ भी पूछ सकता है। बस ये क्वेश्चन को आपको बता रहा हूँ, बस इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में उठते हैं बस। ये सब प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन है जो आप कर रहे हो, ठीक है। तो आपको इन्हीं को ही, इन्हीं टाइप के क्वेश्चनों को आपको एग्जाम में तैयारी करनी है अपनी, बस जितना हो सकता है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन निकालो आप, क्योंकि मैं यहाँ पे अगर 100 भी निकलवा दूंगा तो उससे कोई फायदा नहीं, जब तक आप खुद नहीं निकालोगे उससे क्वेश्चन नहीं होगा, ठीक है। तो आपको प्रैक्टिस करनी है क्वेश्चनों की। चलिए अब बात करते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की। चलिए आपके आगे स्क्रीन पर आगे नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ो। और ये क्वेश्चन तो एकदम सिंपल सा ही है, इसमें तो मुझे बताने की जरूरत भी नहीं है आंसर। क्या पूछा गया है ये, if the specific gravity and void ratio of soil sample are G and E respectively, then the hydraulic gradient is I respectively by the। आप हाइड्रोलिक ग्रेडियंट को कैसे डिनोट करते हो, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट को कैसे डिनोट करते हो भैया? Sir G minus one plus E को करते हैं, करते हो बिल्कुल। ऐसा ही एक फॉर्मूला आपने कहीं और देखा था क्या?
सर देखा था ना, जब हमने गामा सबमर्ज निकाला था G minus one plus E वाला पढ़ा था सिस्टम, वहाँ पे बस मल्टीप्लाई में गामा डब्लू था। कुछ याद आ रहा है? गामा सबमर्ज बराबर क्या निकाला था आपने वहाँ पे? Gamma saturated minus gamma W निकाला था। तो ये फॉर्मूला भी पीछे वाले याद रखा करो ताकि कंफ्यूजन ना हो। ये फॉर्मूला मेरे साथ क्यों लिखा है? ताकि एग्जाम में कंफ्यूजन ना हो, वहाँ पे आपको गामा सबमर्ज पूछ ले तो आप इस पर क्लिक करें। ये हाइड्रोलिक ग्रेडियंट है, ये गामा सबमर्ज, ठीक है, यहाँ गामा डब्लू के साथ में गुणा है, यहाँ पे नहीं है, तो इस चीज़ का विशेषकर आप ध्यान रखना, ठीक है। तो पिछले वाले क्वेश्चनों को जो आपने फॉर्मूले हैं उनको साथ साथ में रिपीट करते रहा करो, फॉर्मूले याद करते रहा करो। चलिए अब बात करते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है आपके। चलिए देखो ये क्वेश्चन भी इजी है एकदम, मैंने कहा था सीधा एग्जाम में पूछ, फॉर्मूला पूछ लेता है, सीधा फॉर्मूला भी पूछ लिया बराबर, क्यू बराबर क्या होता है, तो ये फॉर्मूला भी आपको याद रहना चाहिए, स्पेशली याद ही रहना चाहिए, ये नहीं कि हम देख के पहचाने। अब जैसे अभी तो आपके सामने ये आगे आंखों के सामने तो आपको पता लग गया कि भाई ये चीज़ होती है, ये तो आपने आगे चार ऑप्शन में से देख के पहचाना है, लेकिन कुछ ऐसे फॉर्मूले होते हैं जो एग्जाम में आंखों से देखने से नहीं, आपको याद ही होने चाहिए। क्यों? क्योंकि न्यूमेरिकल जब आ जाएगा तब क्या करोगे, न्यूमेरिकल आती है, जैसा अभी थोड़ी देर पहले आपने सॉल्व किया था न्यूमेरिकल, तो वहाँ क्या करते, वहाँ ये फॉर्मूला याद था तभी आप कर पाए, और फॉर्मूला याद नहीं होता तो आप क्या कर पाते इसको। तो इसलिए कुछ ऐसे फॉर्मूले मैं लिखाता हूँ करता हूँ, तो उस फॉर्मूले को आप याद रखा करो, वो आपको याद ही रहने चाहिए किसी भी हालत में, ठीक है। तो फॉर्मूले आपको याद ही रखने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन बोर्ड पर आ गया, देखो क्या बता रहा है, क्विक सैंड क्या है भैया? क्विक सैंड तो आपने कहा था क्विक सैंड क्या है, सॉइल का टाइप है क्या, पढ़ाया था ये आपको सीपेज में शुरू शुरू में या एसएससी में आया हुआ है। क्विक सैंड क्या है, तो आपने कहा सर क्विक सैंड एक कंडीशन है। क्विक सैंड क्या है, एक कंडीशन है सॉइल की, और वो कैसी सॉइल के लिए है, अनकोहेसिव सॉइल के लिए, कैसे, कोहेजन लेस सॉइल के लिए, कोहेजन लेस, कोहेजन लेस सॉइल के लिए। देखो यहाँ पे देखो ऑप्शन में आपको तो कितना अच्छा सा ऑप्शन दे रखे हैं इसने गलती करवाने के लिए। फ्लो कंडीशन है curing the cohesive soil, flow condition और क्यूरिंग द कोहेजन लेस सोइल। देखो बी और सी ऑप्शन में आप लोग कंफ्यूज हो रहे हो, बी एंड सी ऑप्शन में आपने कहा सर ने बताया था सोइल की फ्लो कंडीशन है, ये सोइल की फ्लो कंडीशन है। अब जो आधे अधूरे पढ़ के जाते हैं ना वो बच्चे गलती कर जाते हैं, आधा अधूरा पढ़ के जाते हैं, वहां भूल जाते हैं कि पता है सोइल की कंडीशन, उनको मालूम है एग्जाम में बैठे हुए हैं कि सोइल की फ्लो कंडीशन क्या होती है, पा, पानी वो उबलता है, बॉइलिंग होता है, बॉइलिंग कंडीशन है कि जब अपने पानी ऊपर के जब फ्लो वर्टिकल अपवर्ड डायरेक्शन होता है तो पानी के साथ जो मिट्टी कण तैरते हैं वो सब मालूम है। लेकिन बस अब इस दोनों ऑप्शन में से लगाएं क्या, बी लगाएं कि सी लगाएं, वहां गलती। ऑब्वियसली बात है एग्जाम हॉल में गलती ही लगा के आते हैं।
नब्बे परसेंट बच्चे फिर सी। तो इसलिए अगर आपको करेक्ट याद है एकदम, <clears throat> आपको एकदम अच्छी तरह याद होगा जब भी कर पाओगे। तो फ्लो कंडीशन है कौन सी, कोइजन लेस सॉइल की। कौन सी, कोइजन लेस सॉइल की। क्विक सैंड कंडीशन होती क्या है, फ्लो कंडीशन है कोइजन लेस सॉइल की, आपको याद रखनी है अच्छी तरह। तो ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, सी। ऑप्शन नंबर इसमें क्या हो जाएगा, flow condition occur in the cohesion less soil. मैंने वहां पे आपको लिखाया था कोइजन लेस, आपने जब नोट्स में देखोगे तो वहां पे लिखा है, स्पेशली मेंशन किया हुआ है कोइजन लेस सॉइल की या सैंड की, ठीक है। तो कोइजन लेस सॉइल की फ्लो कंडीशन है। बस ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं गलती करवाने वाले। अब ये क्वेश्चन देखने पर तो बहुत ईजी था, लेकिन करने पर हार्ड भी, एक प्रकार से हार्ड भी हो सकता था। अगर हमने थोड़ा सा भी ध्यान से नहीं पढ़ा है तो ये हमारे लिए क्वेश्चन ये बहुत ज़्यादा टफ बन जाता है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, चलो देखो, बताइए इसका आंसर बताइए। During the flow over the length of 30 meter the head of loss 5 meter occurring the during the seepage, what is the value of hydraulic gradient? Hydraulic gradient पूछा गया है, आईसी, आईसी पूछा गया है आपसे। तो आईसी का फॉर्मूला सर होता है G minus one plus E. तो सर क्वेश्चन में ना तो जी है ना ई है, कुछ भी नहीं है। चलो कोई बात नहीं, एक और फॉर्मूला हमें याद है, आईसी बराबर क्या होता है, एच अपॉन में एल। तो क्या इससे पार पड़ रही है क्या? हाँ सर इससे पार पड़ रही है, हमें और लेंथ दे रखी है और हेड भी दे रखा है। तो हेड लॉस कितना दे रखा है हमें 5, लेंथ कितनी है 30, तो कर दो कितना आ रहा है पाँच छंग तीस, इसको काट दो तो ये आपके पास आ गया zero point one six seven. तो एक बटा छः, पाँच एकम पाँच, पाँच छंग तीस, तो एक बटा छः, तो zero point one six seven answer आ जाएगा आपका। तो zero point one six seven, कोई दिक्कत किसी को? बस देखो इसी फॉर्मूले से अपन ने तीन चार क्वेश्चन कर लिए। बस क्या हुआ, कभी आईसी बराबर एच अपॉन एल पूछ लिया इसने, कभी आईसी बराबर G minus one plus E पूछ लिया, कभी इन दोनों को मिला के पूछ लिया एच अपॉन एल बराबर जी माइनस वन। क्वेश्चन लेकिन यहीं घूम रहे हैं, क्वेश्चन देखो आप यहीं घूम रहे हैं, कभी क्यू बराबर K H N F F D N F upon N D पे घूम रहा है क्वेश्चन, बस यहीं घूम रहे हैं इर्द गिर्द। इसी टाइप के क्वेश्चन आपसे बस पूछे जाते हैं। बस ये फॉर्मूले के आपके दिमाग में चलने चाहिए बस। कहाँ अब मैं आपसे पूछूंगा, अभी एक क्वेश्चन और आएगा, देखो इन्हीं चीज़ से बस क्वेश्चन का तरीका बदल जाता है, वह पूछता यही चीज़ें हैं। चलिए ठीक है, समझ में आ गई बात। Zero point one six seven आपका इसका आंसर हो जाएगा। कितना ऑप्शन नंबर आपके हो जाएगा सी, ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, उसको पढ़ो क्या कह रहा है। चलिए बताइए question number four, a granular soil with the increasing void ratio the critical hydraulic gradient क्या है। अब देखो कितना अच्छा क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है, इसने ना तो हमें फॉर्मूला दिया हुआ ना कोई बात दिया, इसने कहा है सिर्फ मैं वॉइड रेशियो बढ़ा रहा हूँ तो क्रिटिकल हाइड्रोलिक ग्रेडियंट पे क्या फर्क पड़ेगा। तो आपने कहा क्रिटिकल हाइड्रोलिक ग्रेडियंट पे क्या फर्क पड़ेगा, तो सुंदर सी बात है, अगर आपको फॉर्मूला याद है तो आप दो मिनट में कर दोगे। आपने देखा कि आईसी बराबर क्या होता है, G minus one plus E होता है और एच अपॉन एल होता है। ये आपने पीछे ऑब्जेक्ट लिख लिया। तो आपने कहा उसने हेड लॉस लेंथ से तो कहीं संबंधित बात ही नहीं कही है, नहीं कही है। उसने बात करी है वॉइड रेशियो की। तो उसने क्या किया, वॉइड रेशियो को बढ़ा रहा हूँ मैं, वॉइड रेशियो को इंक्रीमेंट कर रहा हूँ। तो आप देखो जब वॉइड रेशियो जैसे जैसे बढ़ेगा तो क्या आईसी की वैल्यू कम नहीं होगी, आईसी की वैल्यू डिक्रीज नहीं करेगी। अगर वॉइड रेशियो बढ़ेगा, वॉइड रेशियो बढ़ेगा तो आईसी की वैल्यू कम होगी कि नहीं होगी, होगी कि नहीं होगी, क्योंकि बट्टे में इसके तो व्युत्क्रमानुपाती है, तो आराम से वॉइड रेशियो क्या होगी, वॉइड रेशियो की वैल्यू आपके हाइड्रोलिक ग्रेडियंट की क्या होगी। अगर आप वॉइड रेशियो बढ़ाते हो, वॉइड रेशियो बढ़ाते हो तो हाइड्रोलिक ग्रेडियंट के असर क्या पड़ेगा, ये डिक्रीज करेगा। क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। और यहीं इससे उल्टा पूछ लिया जाता आपसे कि अगर हम एग्जाम वॉइड रेशियो को कम करेंगे, वॉइड रेशियो को कम किया जाए तो हाइड्रोलिक ग्रेडियंट पे क्या फर्क पड़ेगा, तो आप कहोगे हाइड्रोलिक ग्रेडियंट बढ़ जाएगा। अगर आप वॉइड रेशियो को कम करोगे तो वॉइड रेशियो बढ़ जाएगा। आपसे भी ऐसी बात है, दस बराबर पाँच लिखो एक उसकी वैल्यू, लेकिन आप इसको आप दस बराबर आठ लिख दो, वैल्यू बढ़ाते गए तो कमी होती जाएगी ना। डिनोमिनेटर की वैल्यू अगर आप बढ़ाओगे तो क्या होगी, वैल्यू कम आती जाएगी, और कम करते जाओगे तो वैल्यू ज़्यादा आएगी। दस में पाँच गया दो और दस में भाग दो तो कहाँ पाँच, तो वैल्यू ज़्यादा किसकी आई, जैसे जैसे आपने वैल्यू इंक्रीमेंट करती गई वैल्यू कम होती गई। तो स्वाभाविक सी बात है ये चीज़ को। तो ऑप्शन नंबर इसमें क्या आ जाएगा, आपका वैल्यू ए ऑप्शन हो जाएगा, डिक्रीज करेगा। ठीक है, तो ये अपने कुछ क्वेश्चन थे इस पे जो अपन ने कर लिए। अब अपन नेक्स्ट चैप्टर की बात करेंगे, कंसोलिडेशन क्या होता है। तो देखो कंसोलिडेशन के बारे में मैंने आपको लगभग थोड़ा थोड़ा बहुत बता दिया था। नेक्स्ट चैप्टर आपका क्या है, कंसोलिडेशन। कंसोलिडेशन क्या है आपका नेक्स्ट चैप्टर है कंसोलिडेशन। थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं इसमें पाँच दस मिनट, फिर उसके बाद अपन कल इस पर आगे अपन इस पढ़ाई करेंगे। ठीक है, तो कंसोलिडेशन क्या होता है, देखो कम एक मैंने कम कंपैक्शन पढ़ाया था, वहाँ पे ही साथ में बता दिया था मैंने कंसोलिडेशन को भी आपको साथ में ही। तो क्वेश्चन यहाँ से भी उसी टाइप के आते हैं। देखो यहाँ भी आप डेंसिटी बढ़ा रहे थे सोइल की, सोइल की डेंसिटी बढ़ा रहे थे, ड्यूरेबिलिटी बढ़ा रहे थे, हेयर स्ट्रेंथ बढ़ा रहे थे, यहाँ भी वही काम कर रहे हो डेंसिटी, लेकिन किस रीजन से कैसे हो रही थी, यहाँ जो आप कर रहे थे वो किसके कारण हो रहा था, वो एयर वॉइड के निकलने के कारण, एयर वॉइड के निकलने के कारण। और यहाँ जो कहानी होगी वो किस कारण होगी, वाटर, वाटर, वाटर के निकलने के कारण। तो देखो क्या होगा, जब से आप कंपैक्शन होगा तो ये भी अपन इसको क्या करेंगे, इसको डिटेल में पढ़ेंगे। तो कंसोलिडेशन क्या होता है, जब डेंसिटी को बढ़ाना किस कारण, वाटर के निकलने के कारण, सोइल पार्टिकल में जो एयर वॉइड के अंदर जो वाटर आ गए हैं, वाटर है, तो वो वाटर निकलने के कारण जो सोइल सेटलमेंट होगी, दोनों में सोइल सेटलमेंट होता है, इसमें एयर वॉइड निकलने के कारण, इसमें वाटर के निकलने के कारण। तो सेटलमेंट होने के बाद सोइल कंसोलिडेशन, तो कंसोलिडेशन प्रकार कितने होते हैं, तो हम इसमें पढ़ेंगे तीन प्रकार के। एक तो होगा हमारा इनिशियल, इनिशियल कंसोलिडेशन, दूसरा होगा हमारा प्राइमरी, प्राइमरी कंसोलिडेशन, तीसरा होगा हमारा सेकेंडरी कंसोलिडेशन। ये भी कई बार पूछा जाता है एग्जाम में, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया ये चीज क्या कंसोलिडेशन का क्रम क्या है। तो हम याद रखते हैं सर प्राइमरी, सेकेंडरी और एग्जाम में होगा थर्ड, तो अपन ये देखिए प्राइमरी इनिशियल को भूल जाता है, क्योंकि इनिशियल जो कंसोलिडेशन होता है वो एक प्रकार से कंपैक्शन ही होता है सिर्फ, वो कंपैक्शन का इसमें सिर्फ कंपैक्शन होता है। और प्राइमरी के अंदर जो होता है उसमें पूरे वाटर वॉइड निकल जाते हैं, वाटर वॉइड निकल जाते हैं, वाटर वॉइड पूरे जो वाटर वॉइड के अंदर जो वाटर होता है प्राइमरी के अंदर वो पूरा बाहर निकल जाता है। और तीसरे में जो होता है सीपेज सेकेंडरी कंडीशन, इसमें क्या होता है कि सॉइल अपने सॉइल के पार्टिकल जो होते हैं रीअरेंजमेंट होते हैं। सॉइल के पार्टिकल क्या होते हैं इसमें, सॉइल के पार्टिकल इसमें रीअरेंजमेंट होते हैं, रीअरेंजमेंट होते हैं। क्या होते हैं, रीअरेंजमेंट होते हैं। कैसे होते हैं कि भाई देखो पहले तो एयर वॉइड निकल गया सॉइल में से, सॉइल में से एयर वॉइड निकल गया, अब बचा वाटर, और वाटर भी धीरे धीरे निकलेगा प्राइमरी कंसोलिडेशन के अंदर। फिर बच्चे जो सोइल के होंगे अब जैसे सेटल होंगे तो सोइल के पास पास में आएंगे तो वो क्या होंगे रीअरेंजमेंट सेटल होंगे। जब वाटर निकल जाएगा तो उसकी जगह सोइल के पार्टिकल सेटलमेंट होंगे, तो वो प्रोसेस होती है सेकेंडरी कंसोलिडेशन में। और ये होती है जो लंबी प्रोसेस होती है, ये धीरे धीरे होती रहती है, ठीक है। तो कंपैक्शन क्या है, सडन, सडन प्रोसेस है, इसलिए कहते थे कंपैक्शन क्या था, सडन प्रोसेस था। और ये क्या है, एक लॉन्ग प्रोसेस है, ये क्या है, लॉन्ग प्रोसेस है, ये एक लॉन्ग प्रोसेस है, ठीक है। इस पर बाकी अपन चर्चा कल डिटेल से करेंगे, कल ही नोट्स बनाएंगे, आज थोड़ा सा अपन बेसिक जाना है, ठीक है। इसके बारे में अपन बाकी कल पढ़ेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। Thank you so much.